Excel में जब हम बाहर से कोई भी टेक्स्ट डेटा इंपोर्ट करते हैं तो वो सिंगल सेल में और एक सिंगल लाइन में आ जाते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो एक ही लाइन में यहाँ पे डेटा आ गया है जो करीब करीब यहाँ पे डब्ल्यू तक आ गया है। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, एक दो से तीन लाइन तक ये डेटा जो है एक के नीचे एक डिवाइड करना है ताकि विजिबल हो। जैसे कि समझो ये हेल्प तक मुझे चाहिए, उसके आगे वाला नीचे के लाइन में आ जाना चाहिए। तो ऐसे वक्त पे आपको एक शॉर्टकट मेथड मैं आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे आपको सिलेक्शन देना है, रेंज देना है। जैसे हेल्प के आगे मुझे जो भी टेक्स्ट है वो नीचे चाहिए, तो एक रेंज दे दो कुछ इस तरह से। और आपको जाना है होम टैब में, सबसे लास्ट वन ऑप्शन मिलेगा फिल, वहाँ पे क्लिक करना है और वहाँ पे जस्टिफाई करके ऑप्शन रहने वाला है, वहाँ पे क्लिक कर देना है। और आप देख सकते हो आपका टेक्स्ट जो है इक्वली डिवाइड हो चुका है।